प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube channel Topper Galaxy पर। तो कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आप लोगों की स्टडी? उम्मीद करूंगा आप सभी काफ़ी बेहतर होंगे और पढ़ाई भी लगातार अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो भाई लगातार कमेंट आ रहे थे कि भैया हमारा फिजिक्स और केमिस्ट्री और Biology इन तीन सब्जेक्ट पर ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग वीडियो प्रोवाइड कराइए। तो देखिए आज का जो वीडियो है आपका होने वाला है 12th biology के अंतर्गत। यहाँ पर हम आपको बताएंगे 40 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपका बोर्ड एग्जाम में समझ लीजिए इनसे एक न एक क्वेश्चन हर एक पेपर के सेट में आता है, ठीक है। यानी कि आपको पता है कि देखिए जो आपका यूपी बोर्ड है यहाँ पर पेपर के कुल एक सब्जेक्ट के 7 सेट बनते हैं, ठीक है। तो ऐसे में इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके अलग अलग सेट में रखा जाएगा, ठीक है। तो चलिए टिप्पणियां भी होंगी और कुछ आपके अलग प्रकार के थ्योरी के क्वेश्चन भी होने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यहां पर आपके सामने देखिए एक टिप्पणी लिखने के लिए आता है, अनिषेक फलन। अब इसमें से काफी सारे बच्चों को देखिए क्वेश्चन आते भी होंगे, तो ऐसा नहीं आपको रिवीजन के तौर पर भी इन्हें तैयार करना है। तो चलिए जानते हैं अनिषेक फलन क्या होता है। तो आंसर है ऐसे फल जिनका निर्माण बिना निषेचन के होता है, ठीक है। यानी ऐसे फल जिनका निर्माण क्या होता है, बिना निषेचन के होता है, उसे अनिषेक फल कहते हैं। और ये जो पूरी प्रक्रिया होती है, मतलब इस प्रकार से फल बनने की प्रक्रिया जो होती है, इसको बोलते हैं अनिषेक फलन। तो काफ़ी छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट है। और अगर बात करें हम इसके एग्जाम्पल की, यानी अनिषेक फल के उदाहरण कौन कौन से हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने, जैसे अंगूर हो गया, संतरे, तरबूज, ये सब क्या है, अनिषेक फल है, ठीक है ना, ये बिना निषेचन के बनते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है यहाँ पर, बहुभ्रूणता किसे कहते हैं। देखिए क्वेश्चन है बहुभ्रूणता, तो देखिएगा इसका आंसर, जब किसी एक बीजांड या बीज में से एक से अधिक भ्रूण उत्पन्न होते हैं तो इसे बहुभ्रूणता कहते हैं। और यह घटना अनावृत्ति बीजी पौधों में, यानी कि अनावृत्ति बीजी जो पादप होते हैं उनमें क्या होती है, अधिक होती है, ठीक है। ये आपका मतलब एक से ज़्यादा जब भ्रूण बनते हैं वहाँ पर बहुभ्रूणता हो जाएगी। और जो ये घटना होती है कहाँ पर होती है भाई, तो अनावृत्ति बीजी पौधों में होती है। परंतु आवृत्ति बीजी पौधों में ये बहुत कम पाई जाती है। मतलब अनावृत्ति बीजी पौधों में क्या होता है, ज़्यादा पाई जाती है, और जो आवृत्ति बीजी पौधे होते हैं उनमें क्या होता है, बहुत कम पाई जाती है, ठीक है। और अगर बात करें बहुभ्रूणता की खोज किसने की थी, तो यहाँ पर लिवेन हॉक, ये जो है वैज्ञानिक का नाम है, इन्होंने बहुभ्रूणता की खोज करी थी, ठीक है ना। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा बहुभ्रूणता क्या होती। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है सहप्रभाविता, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन को देखिए समझिएगा, ये टिप्पणियां हैं अभी यहाँ पर चल रही हैं, बाकी आपको एक एक करके सारे क्वेश्चन में आंसर के साथ देने वाला हूँ इस वीडियो में, तो आप टेंशन मत लीजिए। देखिए तो यहाँ पर आपके सामने है, जब किसी कारक या जीन के एलील में से कोई भी पूर्ण रूप से प्रभावी या अप्रभावी ना होकर मिश्रित रूप से क्या करते हैं, प्रभाव डालते हैं, तो वहां पर हो जाता है सहप्रभाविता। देखिए एक चीज तो आप समझ गए होंगे, सह मतलब साथ, ठीक है, मतलब आप परिभाषा में भी अगर देखें अच्छे से, कह रहे कि जब कोई कारक या जीन में से कोई एक पूर्ण रूप से प्रभावी ना हो, दोनों, दो हो, तीन हो, जितने भी हों, सभी मिल करके या मिश्रित रूप से प्रभाव डालें, ठीक है। तो भाई मिश्रित रूप से प्रभाव डालेंगे तो क्या हो जाएगा, सहप्रभाविता, जैसे कि मनुष्य में रुधिर वर्ग, ठीक है ना, ये क्या है, सहप्रभावी होता है। चलिए तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, देखिए अपूर्ण प्रभाविता। अभी आपने पढ़ा सहप्रभाविता क्या है और अब आपको पढ़ना है अपूर्ण प्रभाविता क्या होती है। देखिएगा तो यहां पर लिखना है, जब किसी सॉरी जब विपरीत लक्षणों के जोड़े में एक लक्षण दूसरे को पूरी तरह से प्रभावित ना कर सके तो इस घटना को अपूर्ण प्रभाविता कहते हैं। देखिए हमने सहप्रभाविता में पढ़ा कि जब दो या दो से अधिक एलील में से कोई मतलब पूर्ण रूप से प्रभावी ना हो, मिश्रित रूप से प्रभाव डाले तो वहां पर सहप्रभाविता। लेकिन यहां पर क्या पढ़ रहे हैं आप लोग कि एक दूसरे के लक्षण को पूरी तरह से प्रभावित ना करे, इस घटना को बोलेंगे हम अपूर्ण प्रभाविता, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर देख लीजिए, थोड़ा सा एक स्ट्रक्चर बना हुआ है जिसमें लाल पुष्प यानी कि कैपिटल आर, या ये आपके दो एलील हो गए, समान है, ठीक है। इधर सफेद पुष्प यहाँ पर ये आपके स्मॉल are हो गए, यहाँ पर इनके बीच संकरण होता है तो यहाँ पर गुलाबी रंग का पुष्प यानी कि पहली पीढ़ी में एफ वन पीढ़ी में कैपिटल आर स्मॉल आर, ये आपका मिश्रित रूप से यानी अपूर्ण प्रभावी लक्षण प्राप्त हो रहा है। स्वपरागण कराने पर एक प्रभावी लक्षण था, एक अप्रभावी, और यहाँ पर आपको मिला गुलाबी। तो मतलब देख सकते हैं इनमें से कोई भी पूर्ण रूप से प्रभावी नहीं है, सिर्फ यहाँ पर आपका बना है लेकिन अलग है, ठीक है ना, दोनों से। तो ये क्या है आपका अपूर्ण प्रभाविता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे साथियों, वीटी कपास या बीटी कॉटन, इस पर टिप्पणी देने के लिए आता है। देखो क्वेश्चन काफी यार इंपॉर्टेंट है, जितने भी प्यारे बच्चों क्वेश्चन बताता हूं ना, आप लोग एक भी क्वेश्चन प्लीज छोड़ा मत करो, ठीक है ना, क्योंकि फिर आप कहते हो कि भैया क्या जो आप पढ़ा रहे हैं बोर्ड एग्जाम में आएगा। अब बताओ, आपको मैं बता रहा हूं, अगर आप इन क्वेश्चन को छोड़ दोगे तो फिर बताओ किसका नुकसान है, क्योंकि अभी तो यार टाइम है, लेकिन जब एग्जाम जैसे जैसे नज़दीक आएगा फिर एग्जाम का प्रेशर बढ़ेगा आपके माइंड में, तो भाई आपके पास टाइम नहीं रहेगा, और अगर टाइम नहीं रहेगा तो फिर वहाँ पर आप टेंशन में आ जाओगे। तो चलो जानते हैं आंसर, अभी से करते जाओ जितने क्वेश्चन कराते जाऊँ मैं। और हाँ, इनका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं नोट्स प्रोवाइड करा रहा हूँ आपको अच्छे तरीके से निन्यानवे रुपये में, ठीक है। ऐसे ही आपको हैंड रिटन पूरा नोट्स, तो आपको स्क्रीन पर कहीं ना कहीं नंबर मिलेगा, तो व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, तो उसमें पीडीएफ मिल जाएगा। देखो बीटी कपास, कपास में बीटी जीवाणु के अबिस प्रोटीन का संश्लेषण करने वाले जीन को जीनी अभियांत्रिकी या जीनी इंजीनियरिंग द्वारा निवेशित करके एक नई किस्म को तैयार किया जाता है। इसे बीटी, बीटी का मतलब होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है ना। वीटी का क्या मतलब है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस। तो ये आपका जिसे बीटी कॉटन कहते हैं, यह एक कीट प्रतिरोधी किस्म होती है और इसके प्रयोग से प्रत्येक वर्ष करोड़ों रुपए की फसल को कीटों से बचाया जाता है। मतलब जो फसल में कीड़े लगते हैं उनको बचाने के लिए बीटी कपास या बीटी कॉटन जो है ये एक प्रकार की दवा है, तो इसको यूज किया जाता है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन देखो, प्रतिबंधन एंजाइम, देखो प्रतिबंधन एंजाइम क्या होता है, ये एक ऐसा एंजाइम है, यानी कि जो प्रतिबंधन एंजाइम है एक प्रकार का ऐसा एंजाइम है जिसके द्वारा डीएनए खंड को विशिष्ट स्थानों से काटा जाता है। भाई प्रतिबंधन मतलब काटना, ठीक है ना, ये मतलब एक प्रकार से यहाँ पर काटने के लिए भी यूज होता है, जो जिसका एक नाम होता है एंडोन्यूक्लियस। तो यहाँ पर देखिएगा इसे आणविक कैंची भी कहा जाता है और वह एंजाइम जो डीएनए खंडों को काटता है उसे प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस कहते हैं। देखो काटने वालों को क्या कहते हैं, एंडोन्यूक्लियस, और आपका जो इसी को जोड़ने की बात करेगा ना कभी डीएनए खंडों को जोड़ने की, तो लाइगेज हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो पॉइंट याद रखना, कभी कभी ऑब्जेक्टिव में पूछता है। डीएनए खंडों को तोड़ने के लिए प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस और डीएनए खंड को जोड़ने के लिए लाइगेज, ये दो एंजाइम है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलो अगले क्वेश्चन पर आओ। नेक्स्ट भाई आ, आपका अगली टिप्पणी इंटरफेरॉन क्या होता है। देखो इंटरफेरॉन क्या है, तो यहां से लिखना, यह वायरस से संक्रमित कोशिकाओं द्वारा स्रावित एक ग्लाइकोप्रोटीन पदार्थ है, ठीक है ना। क्या है, वायरस से संक्रमित कोशिकाओं द्वारा स्रावित एक ग्लाइकोप्रोटीन पदार्थ है जो इन कोशिकाओं को वायरस के संक्रमण से सुरक्षित करता है या सुरक्षित रखता है, ठीक है ना। और इसका प्रयोग जो होता है रोग निवारक के रूप में किया जाता है। यह अंतःकोशिकीय विषाणुओं के गुणन को रोकता है और इसीलिए इसे इंटरफेरॉन, मतलब इंटरफेरॉन मतलब समझो, इंटरफेरॉन मतलब ये क्या करता है, अंतःकोशिकीय विषाणुओं, ये जो अंदर कोशिकाओं में जो विषाणु प्रवेश करते हैं उनके गुणन को बढ़ने को रोकता है, इसलिए इसे बोलते हैं इंटरफेरॉन, ठीक है ना। चलिए तो अब आता है अगला हमारा टिप्पणी, प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी। देखो इम्यूनिटी इसी को बोलते हैं इंग्लिश में और ये हिंदी में होता है प्रतिरक्षा। जो हमारी बॉडी है ना, हमारे शरीर में कुछ ऐसे बाहरी रोग आते हैं जिनसे लड़ने की क्षमता अगर हमारे बॉडी में है तो उन रोगों को नष्ट कर देगी, वही क्या होती है, इम्यूनिटी होती है, प्रतिरक्षा। तो देखो क्या होता है, किसी भी प्राणी के शरीर में शरीर द्वारा किसी रोगजनक के प्रतिरोध, रोगजनक के विरुद्ध या रोगजनक के अपोजिट में जाकर के रोगजनक को जो है नष्ट करने या उसको उत्पन्न करने से रोकने की शक्ति को क्या बोलते हैं, प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी बोलते हैं। देखिए भाषाएं कई होती हैं, अलग-अलग भाषा में अपनी लैंग्वेज में आप जो है यूज करके थोड़ा सा बढ़ा के लिखो, ऐसा नहीं कि मतलब किताबी भाषा के चक्कर में फंसे रहो, ऐसा बिल्कुल कभी मत करिएगा। जिस व्यक्ति के शरीर में यह शक्ति होती है उसे रोधक्षम कहते हैं। तो ये हो गया हमारा इम्यूनिटी के बारे में। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर है आपके सामने, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग क्या होता है, इस पर भी काफी बार क्वेश्चन आया है और इसको जरूर तैयार करना है, ठीक है ना। तो जितने क्वेश्चन बताए जाएंगे इस चैनल पर, ठीक है ना, खास तौर पर पूरा गारंटी के साथ चीजें बताई जाती हैं, तो भाई जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब कर लो इस बात पर। चलो तो यहाँ पर करते हैं। यह एक ऐसी तकनीकी है जिसके द्वारा विभिन्न व्यक्तियों या जीवधारियों के मूल अनुवांशिक पदार्थ में से विभिन्नताओं को देखा जा सकता है और इसे सर्वप्रथम एलेक जेफरे ने इंग्लैंड में विकसित किया था। भाई इसको किसने विकसित किया था या किसने खोजा था? तो वैज्ञानिक है जो कि इंग्लैंड के हैं एलेक जेफरे। तो याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन बन सकता है। और इसके द्वारा क्या क्या होता है, देखिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का यूज कहाँ होता है, काफी बार ये भी क्वेश्चन आया है। तो देखो इसके द्वारा खून, बाल, लार, वीर, योनि द्रव आदि के द्वारा अपराधी, खूनी, बलात्कारी की पैतृक पहचान की जाती है। भाई इसमें ये यूज होता है, जिस प्रकार से डीएनए यूज किया जाता है वैसे ये भी है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने है टिप्पणी के लिए, ओपियाइड्स क्या होता है? ओपियाइड्स तो देखो क्या होता है, यह एक नशीली दवाओं का समूह होता है, मतलब इसमें पूरा का पूरा दवा नशीली दवाओं का ग्रुप है। जैसे आपको यहाँ पर मार्फिन, कोडिन, स्मैक, ये सब क्या होती हैं, नशीली दवाएं। इसके अंतर्गत यहाँ पर देख सकते हो अफीन, हेरोइन, स्मैक, मार्फिन, कोडिन आदि नशीली औषधियाँ शामिल हैं, ठीक है ना। अब देखिएगा इसके बाद आमतौर पर इसका प्रयोग दर्द निवारक के रूप में किया जाता है और ये हमारे तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करते हैं। भाई देखिए आपको पता है कि डॉक्टर भी कभी-कभी इसको यूज करते हैं, कैसे? मरीजों के लिए। मतलब आप देखें तो दर्द निवारक, जैसे कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा परेशान है कोई मतलब किसी दर्द को लेकर, तो उसको कुछ ना कुछ ऐसी नशीली दवाइयाँ दे दी जाती हैं जिससे कि उसको कुछ राहत मिलेगी, मतलब नशे में उसको समझ में नहीं आता है कि हाँ दर्द हो रहा है या नहीं, ऐसा। लेकिन ये क्या करता है भाई, तंत्रिका तंत्र, ये बॉडी को प्रभावित भी करता है, नुकसान भी पहुंचाता है, ठीक है ना। तो ये होता है ओपियाइड्स, ठीक है ना। आई होप समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय उद्यान पर संक्षिप्त टिप्पणी। राष्ट्रीय उद्यान क्या होता है, देखिए राष्ट्रीय उद्यान, तो आंसर लिखना है आपको यहां से। राष्ट्रीय उद्यान वह क्षेत्र है, और देखिए जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूं इन क्वेश्चन को आप नोट करते जाओ और लिखते जाओ, क्योंकि भाई सारे इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं टिक कर लो। या तो अगर आपको ये पूरा इसी प्रकार से हैंड रिटन पीडीएफ चाहिए जो मैं आपको पढ़ाता हूं, सारे पीडीएफ आपको मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज में मिलेगा, निन्यानवे निन्यानवे रुपए में ऑल सब्जेक्ट का। तो आपको दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करना है nine five double one four seven zero five three four, ठीक है ना, इस नंबर पर जीरो फाइव थ्री फोर। तो इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करना है, आपको ये सारे नोट्स मिल जाएंगे। तो देखो राष्ट्रीय उद्यान वह क्षेत्र होता है जहां पर वन्य जीव तथा पारिस्थितिक तंत्र दोनों के संरक्षण के लिए अनुकूल परिस्थितियां होती हैं और इन क्षेत्रों में मानवीय हस्तक्षेप जैसे लकड़ी काटना, शिकार करना आदि पर रोक लगा दी जाती है। आप देखते होंगे जंगलों में ये सब क्या होता है, निषेध है, मतलब रोका जाता है इसमें, वरना आप पकड़े गए तो फिर आपको जुर्माना भी हो सकता है, जेल भी हो सकता है, ऐसा, ठीक है ना। तो भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान हेली है सबसे पहला, जिसका नाम वर्तमान में जिम कॉर्बेट उद्यान है और यह उत्तराखंड में है, ठीक है ना। तो चलिए इसको कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है मनुष्य में लिंग निर्धारण पर टिप्पणी। भाई काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है यार, इसको जरूर कर लेना। मनुष्य में लिंग निर्धारण पर टिप्पणी आपका हंड्रेड परसेंट दो नंबर का क्वेश्चन ये आएगा। देखो इसमें होता क्या है, आरेख भी पूछ लेता है कभी कभी। तो देखिए मानव के प्रत्येक कोशिका में तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। कितने? तेईस जोड़ी, जिसमें से बाईस जोड़ी गुणसूत्र कायिक गुणसूत्र होता है और जिनकी संख्या स्त्री और पुरुषों में इक्वल यानी कि बराबर होती है। लेकिन एक जोड़ी जो गुणसूत्र होता है वो बिल्कुल अलग होता है, भिन्न होता है, जो कि यहाँ पर केवल और पुरुषों में पाया जाता है। देखिए मादा का लिंग गुणसूत्र एक्स एक्स होता है और नर का एक्स वाई होता है। भाई इसका आरेख आपको मैं एक सिंगल वीडियो में बताऊंगा क्योंकि ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है इस प्रकार से, तो इसको कर लीजिएगा। देख सकते हैं ये दोनों देखिए नर और मादा में सेम है, इक्वल है ना, लेकिन एक जोड़ी क्या है ये अलग अलग है, एक में एक्स गुणसूत्र और एक में वाई गुणसूत्र, इतना फर्क होता है। चलिए अगला देखिए परिजीविता पर टिप्पणी दीजिए। तो यहाँ पर देखिए परिजीविता एक ऐसी पारिस्थितिक क्रिया है जिसके जिसमें एक जीव को लाभ होता है तथा दूसरे को हानि होती है, और इस प्रकार के सजीव अपना पोषण प्राप्त करने के लिए दूसरे सजीव पर आश्रित रहते हैं, जैसे कि अमरवेल व किसी पेड़ पर बीच संबंध। देखिए अमरवेल जो होता है वो क्या होता है, किसी वृक्ष पर अपनी शाखाओं टहनियों को क्या करता है, आश्रित रखता है, मतलब उन पर अपना जीवन यापन करता है। आपने देखा होगा शायद, अगर नहीं देखे तो एक बार आप लोग मोबाइल पर ही देख लीजिए, क्योंकि आपके पास सारी व्यवस्थाएं तो आप जान जाएंगे। तो ये दूसरे वृक्षों पर क्या करता है, अपना जो है टहनियों को फैला करके उसमें अपना जीवन यापन करता है। इसलिए कह सकते हैं कि अमरबेल को तो यहाँ फायदा हो गया, लेकिन जिसके ऊपर ये फैलेगा उसको क्या करेगा, नष्ट करेगा। तो ये आपका ये बताया गया कि एक को लाभ होता है और दूसरे को हानि होती है, ठीक है ना। चलो बस यहाँ से अगला देखिए सहोपकारिता पर टिप्पणी दो। देखो सहोपकारिता एक ऐसी पारस्परिक क्रिया है जिसके अंतर्गत या जिसमें दोनों जीवों को लाभ होता है, दोनों को लाभ होगा। जैसे कवक तथा शैवाल के बीच संबंध, दूसरे कवक पोषक तत्वों का जल का अवशोषण तथा शैवाल भोजन का निर्माण। देखिए कवक जो होता है वो पोषक तत्व लाते हैं और शैवाल क्या होते हैं, भोजन बनाते हैं, तो भाई दोनों को लाभ होता है इससे, ठीक है। ये होता है क्या, सहोपकारिता। अब अगला क्वेश्चन रेड डाटा बुक। देखो रेड डाटा बुक के बारे में लिखना है, तो देखिएगा टिप्पणी। विश्व स्वास्थ्य सॉरी सॉरी विश्व संरक्षण संघ ने जैव विविधता के संरक्षण के लिए संकटग्रस्त जीवों की एक सूची तैयार की है जिसे रेड डाटा बुक कहते हैं, ठीक है ना। इस सूची में उन सभी जीवों को शामिल किया गया है जो विलुप्त होने की कगार पर। भाई रेड डाटा बुक का मतलब क्या है, बोलेंगे रेड डाटा बुक का भैया मतलब है एक ऐसी सूची जिसमें उन जीवों को सम्मिलित किया गया है जो इस धरती से विलुप्त होने वाले हैं, ठीक है ना। तो यही होता है रेड डाटा बुक, याद रखिएगा। चलो अगला क्वेश्चन, स्टेम कोशिकाओं पर टिप्पणी। स्टेम कोशिकाएं क्या होती हैं, देखिएगा। तो स्टेम कोशिकाएं या मूल कोशिकाएं ऐसी कोशिकाएं होती हैं जिनमें शरीर के किसी भी अंग को कोशिका के रूप में विकसित करने की क्षमता होती है और इसके साथ ही ये अन्य किसी भी प्रकार की कोशिकाओं में बदल सकती हैं, ठीक है। इनकी आ, को इन कोशिकाओं को देखिए क्या होता है, इन कोशिकाओं को शरीर के किसी भी प्रकार की कोशिका की मरम्मत के लिए प्रयोग में लाया जाता है। नहीं कि शरीर में जो डैमेज हो जाता है कुछ भी, उनको मरम्मत के लिए ये स्टेम कोशिकाएं काम में आती हैं। जैसे इनके द्वारा हृदय रोग, ठीक है ना, बहरापन, रक्त कैंसर आदि का उपचार किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अमीबीय पेचिस पर संक्षिप्त टिप्पणी करिए। देखिए अमीबीय पेचिस क्या होती है? अमीबीय पेचिस एंट अमीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोआ के द्वारा होती है। यह आंत में विकार, यानी कि जो हमारी आंत होती है ना पेट में, वीकर स्रावित करके घाव पैदा कर देता है और इन घावों से रक्त, म्यूकस, मल आदि मल आदि पेचिस के रूप में बाहर आता है। ये होता है अमीबीय पेचिस। और ये रोग संक्रमित भोजन एवं जल द्वारा व्यक्ति के दूसरे व्यक्ति तक पहुंच सकता है, मतलब हैजा टाइप में होता है। इसका सबसे बड़ा कारण घरेलू मक्खियां होती हैं, यानी घरेलू मक्खियां सबसे बड़ा इसका कारण है कि ये रोग उत्पन्न करता है, ठीक है ना। अगला प्लाज्मिड्स पर संक्षिप्त टिप्पणी। प्लाज्मिड्स क्या होता है? देखो प्लाज्मिड्स किसी कोशिका में एक छोटा डीएनए अणु होता है जो गुणसूत्रों के डीएनए से अलग होता है, ठीक है ना। यह स्वतंत्र रूप से अपना प्रतिरूप बना सकता है। ये अधिकतर बैक्टीरिया में छोटे गोलाकार दो रज्जुओं वाले डीएनए अणुओं के रूप में मिलते हैं और जहां गुणसूत्रों का डीएनए जीव की सूचना, जीव को सूचना देता है, ठीक है, वहां प्लाज्मिड्स डीएनए असाधारण परिस्थितियों में जीव को लाभ पहुंचाता है। तो I hope clear हो चुका होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जीन चिकित्सा पर संक्षिप्त टिप्पणी। जीन चिकित्सा देखिए क्या होता है, तो आंसर लिखना है जीन चिकित्सा में किसी मनुष्य में उपस्थित दोषपूर्ण जीन को दोषपूर्ण जीन को स्वस्थ व क्रियाशील जीन में बदला जा सकता है। जीन चिकित्सा द्वारा किसी बच्चे या भ्रूण में चिन्हित किए गए जीन के दोषों का सुधार किया जा सकता है और इसमें रोग का उपचार करने के लिए स्वस्थ जीन को व्यक्ति के कोशिकाओं में या ऊतकों में प्रवेश कराया जाता है। इसका पहला प्रयोग जान लो कब किया गया था, तो 1990 में। ये इंपॉर्टेंट है, पॉइंट है, रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है देखिए आईवीएफ और आई जीआईएफटी का फुल फॉर्म यानी पूरा नाम। तो भाई आईवीएफ का होता है इन, ठीक है, वी से विट्रो, एफ से फर्टिलाइजेशन, यानी हिंदी में बोले तो पात्र निषेचन बोलते हैं। और जी I F T का होता है जिसे गैमेट, ठीक है, आई से क्या होगा इंट्रा, I F से फैलोपियन, टी से ट्रांसफर, तो यहाँ पर हो जाएगा गैमेट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर, या हिंदी में बोले तो गैमेट इंट्रा फैलोपियन स्थानांतरण। तो दोनों का फुल फॉर्म पता चल गया ना, काफी महत्वपूर्ण। चलिए परिवार नियोजन पर क्या है टिप्पणी देखिए, क्या होता है परिवार नियोजन। परिवार नियोजन इंपॉर्टेंट है पॉइंट, ठीक है ना, इसका लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, देखिए शॉर्ट में वैसे नहीं आएगा, लॉन्ग में आता है ये, लेकिन क्वेश्चन समझ लीजिए इंपॉर्टेंट है। परिवार नियोजन परिवार कल्याण का वह वह भाग है जिसके अंतर्गत परिवार के बच्चों की संख्या निश्चित कर परिवार के कल्याण की योजना बनाई जाती है, और अर्थात ऐसी योजनाओं में से जनसंख्या वृद्धि दर को नियंत्रित रखा जाता है। और इसकी मतलब परिवार नियोजन में आपका स्थायी विधियां, अस्थायी विधियां, कई सारी विधियां हैं, तो इंपॉर्टेंट है, इसको कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए मनुष्य में लैंगिक संबंध द्वारा प्रेषित किए दो रोग, तो यहाँ पर एड्स और यहाँ पर उपदंश यानी सिफिलिस, तो ये दो रोग हैं जो कि यौन संबंधों से होते हैं, ठीक है ना।
इसके बाद पीसीआर तकनीकी का उपयोग कहाँ होता है देखो, तो पहला उपयोग यहाँ पर कोई दो बताने हैं। पहला है इसके द्वारा एड्स रोग की पहचान की जाती है, दूसरा है इसके द्वारा कैंसर रोगी के में उत्परिवर्तनों की पहचान की जाती है। तो एक में कैंसर और एक में एड्स, ये दो रोगों में काम आता है, मतलब उपचार में, ठीक है ना। पीसीआर, पीसीआर का फुल फॉर्म होता है पॉलीमरेज चैन रिएक्शन, ठीक है ना, पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया भी इसको बोलते हैं। कैरी मुलिस ने इसकी खोज की थी, तो भाई याद कर लो, काफी इंपॉर्टेंट है पॉइंट। इसके बाद देखो सहजीवी जीवी पौधों पर संक्षिप्त टिप्पणी। तो सहयोग करने वाली दोनों जातियों को एक दूसरे से आपस में जब लाभ हो तो ऐसे जीवन को बोलते हैं सहजीवन, ठीक है ना, तथा ऐसे जीवों को हम लोग सहजीवी बोल सकते हैं। आंशिक परजीवी देख लो क्या होता है, तो वह परजीवी जो अपने जीवन चक्र में के कुछ भाग को ही पोषक के साथ व्यतीत करता है तथा जीवन का शेष भाग अपने पोषक से अलग होकर स्वतंत्र रूप से व्यतीत करता है, आंशिक परजीवी या विकल्पी परजीवी कहलाता है, ठीक है। चलो इसके बाद आओ नेक्स्ट, यहाँ पर देखो वो जैव उर्वरक के स्रोत पर टिप्पणी कीजिए। तो अनेक प्रकार के सूक्ष्म जीव अपनी जैविक क्रियाओं से मृदा में पोषक तत्वों की वृद्धि करते हैं, जैव उर्वरक कहलाते हैं और इनके प्रमुख स्रोत जीवाणु, साइनोबैक्टीरिया तथा कुछ कवक हैं, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट कर सकते हो, बाकी आपको मैंने बता दिया कि पीडीएफ आपको ये सारे नोट्स चाहिए, physics, chemistry, biology, Hindi, English, तो निन्यानवे रुपए में इसी प्रकार से हैंड रिटन पीडीएफ मिल जाएगा आपको। Nine five double one four seven zero five, ठीक है, एंड थ्री फोर, इस दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करना है कि सर मुझे नोट्स चाहिए, तो आपको सारे नोट्स मैं निन्यानवे रुपए में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है ना। चलो बायोगैस के घटकों के नाम लिखिए, तो देखिए बायोगैस एक बायोगैस गैसों का एक मिश्रण होता है जिसमें सी एच फोर यानी कि मीथेन गैस सत्तर परसेंट होती है और अन्य गैस जैसे H two S, C O two ये सब क्या होती हैं इसमें पाई जाती हैं। बायोगैस का मुख्य उत्पा, उत्पादक सूक्ष्म जीव मेथेनोबैक्टीरियम ये होता है, ठीक है ना। राइजोबियम नामक सूक्ष्मजीव का कृषि में महत्व देखो, राइजोबियम सहजीवी जीवाणु मटर कुल के पौधों की जड़ ग्रंथिकाओं में पाया जाता है। यह वातावरणीय स्वतंत्र नाइट्रोजन को लेग हीमोग्लोबिन की सहायता से नाइट्रोजन यौगिक में बदल करके पौधों को प्रदान करता है, और जिससे क्या होता है, फसल के पक जाने पर जड़ ग्रंथिकाओं में उपस्थित नाइट्रोजन यौगिक मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं और यह जैव उर्वरक के रूप में कार्य करता है। मतलब इसकी जड़ों में ये कुल मिलाकर पौधों की जड़ों में, मटर कुल के जितने भी पौधे हैं उनकी जड़ों में ये नाइट्रोजन जो है उत्पन्न होती है और जिससे कि मिट्टी को फायदा होता है। मिट्टी भाई उपजाऊ होगी तो ये हो गया, हो गया ना आपका जैव उर्वरक। अगर मिट्टी को कोई उर्वरक उपजाऊ बना रहा है तो भाई वो जैव उर्वरक होगा। इसके बाद देखो लघु बीजाणु जनन पर टिप्पणी, देखिएगा आंसर। तो प्रत्येक परागपुट में उपस्थित बीजाणु जनन कोशिकाएं एक दूसरे से अलग होकर गोल होने लगती हैं और इनसे कई कोशिकाएं टूट फूट कर टूट फूट जाती हैं तथा इनका जीवद्रव्य शेष बढ़ती कोशिकाओं के पोषक के काम आ जाता है, ठीक है। अन्यथा इन कोशिकाओं का पोषण टैपिटम की कोशिकाओं द्वारा होता है और इन कोशिकाओं को अब लघु बीजाणु मात्र कोशिकाएं भी कहते हैं। प्रत्येक लघु बीजाणु मात्र कोशिका का केंद्रक अब अर्धसूत्री विभाजन द्वारा विभाजित तो होता है या इसका विभाजन होता है। पराग स्त्री केसर क्या होता है? देखो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन। पराग कण के वर्तिकाग्र पर पहुंचने से लेकर के पराग नलिका के बीजाणु में प्रवेश करने तक की घटनाओं को सम्मिलित रूप से पराग अंडप पारस्परिक क्रियाएं कहते हैं। और यहाँ पर देखिए परागण अंडप अंतःक्रिया का एक गत्यात्मक सक्रिय क्रिया है, ठीक है ना। तो ये हो गया पराग स्त्री केसर। इसके बाद परागण पर परागण के लाभ, पर परागण के लाभ देखो क्या होते हैं। एक होता है स्वपरागण और एक होता है परपरागण। स्वपरागण की अपेक्षा परपरागण ही उपयुक्त है। क्यों? देखिए इसमें पहला, परपरागण से बने जो बीज होते हैं अपेक्षाकृत बड़े, स्वस्थ तथा संख्या में अधिक होते हैं और इनमें उत्पन्न पौधों को भी अधिक मजबूत, अधिक प्रतिरोधक क्षमता वाले मान सकते हैं या कहा जाता है। ये तो एक पहला लाभ हुआ। एंड दूसरे लाभ की अगर हम बात करें तो देखो क्या होता है, परपरागण से नवीन जातियों को उत्पन्न करने में बहुत सहायता मिलती है और क्योंकि प्रत्येक संतति में लक्षणों का सम्मिलित दो सम्मिश्रण दोबारा होता है, अंत अतः संतति में नवीन विभिन्नताएं होती हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा। इसके बाद देखिए आवर्त चक्र के बारे में। आवर्त चक्र क्या है? तो भाई इसका आंसर देखिएगा, स्त्रियों में अंडजनन अंडाशयों तथा गर्भाशयों की वृत्ति में विभिन्न परिवर्तनों को की एक चक्रीय जनन श्रृंखला से संबंधित होता है आवर्त चक्र। अर्थात जब यौनारंभ प्रारंभ हो चुका होता है, ये उत्परिवर्तन महीने में एक बार दोहराए जाते हैं, अतः इसे माहवारी रजोधर्म या आवर्त चक्र भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विदलन क्या होता है? देखो विदलन तो निषेचन के बाद बनने वाले एक कोश, एक कोशिकीय द्विगुणित युग्मनज यानी जाइगोट में लगातार तथा बार बार समसूत्री विभाजन होता है। जाइगोट में होने वाले इन विभाजनों को विदलन कहते हैं, ठीक है। इसके फलस्वरूप जो कोशिकाएं बनती हैं उन्हें कोरक खंड कहते हैं और विदलन के फलस्वरूप बनने वाली बहुकोशिकीय संरचना को हम लोग तूतक या मोरूला कहते हैं, ठीक है। तो ये होता है आपका। चलिए इसके बाद देखिए, जनन ग्रंथि को हटाना गर्भ निरोधक का विकल्प नहीं माना जा सकता, ऐसा क्यों है? देखिए तो गर्भ निरोधक का अर्थ होता है गर्भ न धारण होने देना, जबकि जनन ग्रंथि का हटाना बद्धकरण की प्रक्रिया होगी जिसको पुनः रोपित करना संभव नहीं। मतलब एक बार अगर हटा दिया गया तो दोबारा आप इसको सही नहीं कर सकते, इसलिए उपयुक्त नहीं है। इसके अतिरिक्त व्यक्ति को आजीवन हार्मोन्स की कमी को भी पूरा करना होगा और इस प्रकार जनन ग्रंथि को हटाना किसी भी प्रकार से गर्भ निरोधक का पूर्ण रूप से विकल्प नहीं कह सकते या नहीं माना जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्टिलाइजन और एंटी फर्टिलाइजन प्रक्रिया पर टिप्पणी। देखो टिप्पणियां तो भाई आज के इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट में करा दिया हूं। इस वीडियो को जो बच्चा पूरा देख कर जाएगा ना, आज के बाद टिप्पणी की आप टेंशन दूर कर देंगे। देखिए अंडाणु एवं शुक्राणु के मिलने तथा असंग जनन के लिए अंडाणु की सतह पर फर्टिलाइजन स्रावित होता है, दूसरी ओर शुक्राणु के अग्रपिंड से एंटी फर्टिलाइजन स्रावित होता है। दोनों के क्रियाओं के फलस्वरूप निषेचन की क्रिया होती है। अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशु जन्म के बाद कौन से हार्मोन्स दूध मुक्त करता है? तो भाई देखिए, शिशु मुक्त जन्म के बाद पीयूष ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन जो कि प्रोलैक्टिन है, दूध स्रावण के लिए स्तनों को संवेदित करता है। जबकि यहाँ पर और ध्यान दीजिएगा, पीयूष ग्रंथि के पश्च पिंड में जो ऑक्सीटोसिन, ये आपका एक प्रकार से हार्मोन्स होता है जो कि दूध मुक्त करता है, ठीक है। तो ऑक्सीटोसिन याद रखिएगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिरका उत्पादन के में किन जीवाणुओं का उपयोग? तो यहाँ पर एसीटोबैक्टर एसिटी, ये एक प्रकार से जीवाणु है जो कि सिरका उत्पादन में प्रमुख भाग लेता है। अगला, जैव प्रौद्योगिकी से आप क्या समझते हो? जैव प्रौद्योगिकी सरल जैविक क्रिया कारकों के नियमित अनुप्रयोग से, चाहे वे जीवित हों या अथवा अजीवित कोशिका हों, कोशिकाओं के लाभदायक उत्पादक महत्व के लिए बनी एक विधि है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, पारजीनी जंतु क्या है? तो ऐसे जंतु जिनके डीएनए में जानबूझकर प्रायोगिक तरीके से बाह्य जीन पर समावेशित कराया जाता है और वह अपने लक्षणों के साथ साथ उस जीव के लक्षण भी प्रदर्शित करता है, उसको बोलते हैं पारजीनी जंतु, ठीक है ना। अगला देखो, बायोपायरेसी क्या होता है, इसकी टिप्पणी। तो बायोपायरेसी क्या है देखो, बहुराष्ट्रीय कंपनियों कंपनी व अन्य संगठन द्वारा किसी राष्ट्र या उससे संबंधित लोगों से बिना व्यवस्थित अनुमोदन व क्षतिपूर्वक भुगतान के जैव संसाधनों का उपयोग करना बायोपायरेसी के अंतर्गत आता है या बायोपायरेसी कहलाता है, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है, मेंडल ने जिन लक्षणों को वंशागति का अध्ययन किया उनके चार नाम बताओ। देखो मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर का पौधे का प्रयोग किया था, इसके साथ जोड़ी लक्षण का अध्ययन किया, जैसे कि यहाँ पर बीज का आकार हो गया, बीज का रंग हो गया, बीज का पुष्प का रंग हो गया, पुष्प की स्थिति हो गई, इस प्रकार से, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है जीन, जीन की परिभाषा। जीन क्या होता है देखो, जीन गुणसूत्र पर स्थित एक रचना है जो किसी अनुवांशिक गुणसूत्र को पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित करती है और यह वंशागति की इकाई है। जीन शब्द का प्रतिपादन जॉनसन ने किया था। तो भाई आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अब आपको मैं बता दूं, अगर आपको पीडीएफ चाहिए जो मैंने बताया है सारे के सारे ऑल सब्जेक्ट का पूरा, physics, chemistry, biology, Hindi, English, तो भाई आपको क्या करना है, मात्र निन्यानवे रुपए में, ठीक है, निन्यानवे रुपए में मिलेगा। और आपको इस नंबर पर nine five double one four seven zero five and three four इस व्हाट्सअप नंबर पर मुझे मैसेज करना है कि भैया मुझे पीडीएफ चाहिए, तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा और आपको निन्यानवे रुपये जो है पेमेंट करना पड़ेगा इसी नंबर पर, ठीक है ना। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बताइएगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।